नमस्कार गाजीपुर्ग की दिन भर की सबसे बड़ी पाच खबरों के इस बुरेटेन में आपका स्वागत है। चले शुरुवात करते हैं जिले की पहली बड़ी खबर से। जवानों का नाम वा पूरे भारत में शहीद हुए जवानों की संख्या को पढ़ कर सुनाया। इसके उपरांत उनके द्वारा शहीद जवान के मातापिता को शौल भीट कर संबारित किया गया। इस अवसर पर सदर सीयो ओजस्वी चावला, आर आई और अधिकारियों के आउटो खड़ा कर नगर चेर्मेन विजल अक्ष्मी कुपता के खलाफ जम कर नारेबासी की। इस मौके पर भरष्वान ने कहा कि शासन द्वारा नगर पाली का सहित नगर पंचातों में हो रहे पार्किंग वसूली को बंद करा दिया गया है। फिर भी टेंपो चालकों स जबरदस्ती ठेकेदारों वर नगर चेर्मेन की मिली भगत से प्रती चक्कर 10 रुपया अवैद वसूली की जा रही है। चालकों दोरा विरोध करने पर ठेकेदार आए दिन मारपीट कर रहे है। चेतावनी देते विए कहा कि नगर पंचात द्वारा अगर जल से जल राशनल हाईवे 29 को जाम करेंगे। जिसकी सारी जिम्मेदारी जिला प्रशासन सहित नगर पंचात की होगी। अंत में संग के पदाधिकारियों ने सदर SDM को पत्रक सौप वसूली बंद कराने की मांग की है। इस आवसर पर गुपाल यादव सोनू, राजकुमार पांड यादव के नेतरितु में बुद्वार को जिला मुख्याले सित समाजवादी पाठी के कारियाले संता भौन के नीचे चलाया गया। जिलाधेक्ष ने बताया कि यह हस्ताक्षर अभ्यान विजय दश्मी परव तक चलेगा। 10,000 हस्ताक्षर अब तक हो चुके हैं। विजय जिलाधेक्ष राजेश कुश्वाहा, जिलाधेक्ष निजामदीन खान सदनन्द यादो आदी उपसित रहे। सुचना मिला पर पुलिस के साथ ही माईके के लोग पहुंच गया। पुलिस ने शव को कबजे मिले कर पोस्माटम के लिए भेज दिया है। घटना को लेकर लोगों में तरह तरह की चर्चाए हो रही है। लोग अपने अपने नजरिये से घटना को देख रहे हैं। इस सम दवोपूर मलाई गाउ में बुद्वार की सुबह हत्या की वार्दात हुई। जानकारी के अनुसार दवोपूर मलाई गाउ निवासी आवधेश यादव 40 के पटीदारी में किसी का निधन हुआ है। घर से करीब 100 मीटर दूर स्थिद पीबल के पेड़ के पास लोग फि करंडा थानक शेदर के नारी पजदेवरा निवासी किशन यादव 30 और बिजिश यादव 26 को पकल लिया और उनकी जम कर पिटाई की। हमलारों को स्कॉर्पियों में तोर्फोल किया। जला स्पताल लाते समय अवधेश की मौत हो गई। पुलिस घायल बदमाशों को स्प करें और बेल आइकन को जरूर दमाएं।